सब्सक्राइब कीजिए पीपर्स चैनल को और प्रैल आइकन को दबाईए इनी लेटेस्ट अब्डेट सबसे पहले देखने के आदेन्य प्रधान मंत्र जी नमस्कार मेरा नाम मधुमिता सेन गुपता है मेरा बेटा कक्षा नवी का छात्र है महोदे पहले मेरा बेटा पढ़ाई में बहुत अच्छा था टीचर्स अप्रिशेट करते थे लेकिन अभी कुछ समय से ऑनलाइन गेम्स की तरफ उसका जुकाओ कुछ जादा ही भढ़ गया है जिसके कारण उसके पढ़ाई पर फरक पढ़ रहा है मैंने उसे बहुत समझाने की कोशिश की है लेकिन मुझे लगता है मैं असफल हूँ कृप्या मेरा मार्क दर्शन कीजिए कि मैं इस स्थिती को कैसे समानूँ धन्यवाद पायनी कृप्या इस पर अपने विचार प्रकट करें यह पबजी वाला है क्या यह आद तो फ्रेंट लाइन माला होगा कि यह समस्या भी है समाधान भी है हम यह चाहें कि हमारे बच्चे टक्लावनोजी से दूर चले जाएं फिर तो वह एक प्रकार से अपने साहरी जिंदिगी से प्रकार से पीछे की दर्व जाना शुनूब और इसलिए उसको यह टेक्नोलोजी के समय में प्रोथसाहित करना चाहिए लेकिन उस टेक्नोलोजी का क्या उप्योग करता है क्या टेक्नोलोजी उसको रोबोट बना रही है क्या या इंसान बना रही है अगर माबाप थोड़ी रूची लें कभी खाना खाते समय चर्चा करें टेक्नोलोजी के बताई भई इंदें को लगेगा मैं जो कर रहा हूं मेरे बाबाप हो सकता है मेरी मदद करेंगे तो पहला काम तो आप किसु को रोगने मैं देख रहा हूं यहां करीब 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 हरे के हाथ में मोबाइल फोन हो सकता है कुछ लोग यहां प्रदानमंजरी के कारकम में होंगे लेकिन पोशिश करते होंगे दोस्त को बताने के लिए मैं यहां बैठा हूँ इससे क्या होता है दीरे दीरे हम सिकूरते चले जा रहे हैं टेकनलोजी हमें अगर सिकूर देती हैं हमें नेरो बना देती हैं हमारी सोच भी बड़ी नेरो बन जाती है तो शायद हमें जीवन को बहुत बड़ा लुक्षा हो तो टेकनलोजी का उप्योग हमारे मेरे सामर्थ है मैं बढ़ोतरी के लिए होना चाहिए और इसके लिए टीचर्स ने भी बार बार इन विश्वों की चर्चा करते रहना है झाल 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 झाल